चार सो के करीब नर्सिंग स्टाफ ने रोड जाम कर दे विधाया के घर का घेराव अपनी मांगों को लेकर पांच महीने से कर रहे हैं धरना परदर्शन तीन मुख्य मांगे हैं जिसमें पेस्केल को भड़ाना और जो भत्ते हैं वे दिये चाएं और जो नर्सिंग स्टाफ है उनको ऑफिसर का दर्जा दिया जाए नर्सिंग स्टाफ ने कहा कि सरकार लगातर हमारी मांगों को अंदेखा कर रही और पिछले 14 तारीकों मुख्य मंत्री ओपीस सोनी के साथ बैटक हुई परांतो इस बैटक में हमारी मांग सम्मंदित कोई फ फ्रटेस्ट मेरा नाम रवपृत कोर आसी साधी जो मंगा है यह पंजाब सरकार तो पिछले तिन साल तो चल रही है और लास्ट फाइव मांस तो साधा प्रोटेस्ट चल रहे है सरकार्नल साधी हमेशा मीटिंग हुं दिया पर मीटिंग देवे चो मिटी गोली देके तोर साथी सब्सक्राइब दिमांग है कि पे पैरेटी जो साड़ा 4600 ग्रेड दा ग्रेड सी उनु बत्ती सो अते लिया आता है वो दिवर जडिया साड़िया ओन वालिया कमिंग जिन्रेशन नर्सिंग जिन्रेशन वास्ते बहुत जादा माड़ी गाला है असी बीसी में सी नर्सि अफिसर दा जिरो सानु पहला शाली सो दा पे ग्रेड मिल दा सी ते फिर इनननु सानु नर्सिंग ऑफिसर दा डेजिगनेशन देंच की प्रॉब्लम है अग दूसरियां कैटिगरीज दा जो भी हैगाए ओ कैबनेट च पास नी होया जिरो सी मंत्रियां को ले ओपी सोनी ज साठे पथे साठा नर्सिस अलांस हुं दा है नर्सिंग प्रैक्टरिस अलांस साठा रिसक अलांस असा डाइट अलांस अ पत्यों पर एजिरो सीबारे जबेशिचन सेमा स्टेटर सेमा कैपिर पंजब सरकार इननों से मंधृआ जयां कारें पूरी होदोके फेसी मजबूर ह के साथे मुझूद्धा MLA सरदार कुशल दीप सिंग तिलो दा असी एथे कराव करना हैं क्योंकि असी पिछले 15 दिना तो स्ट्राइक ते बैटे हो या इनना विच्चों जा इनना दा कोई वी नमाइंदा आके उनना ने सानु पुच्छा नी भी मेरे शैर दिया स्टाफ नर सारा पंजाब ही स्ट्राइक ते बैठा होया है ते साथे जो फ्रीर कोड दिया 400 स्ट्रेंट था जडियां कुडियां बैठियों सारे फ्रीर कोड दिया कोई CSC PSC जिनने वी एते पैन देया मेडिकल कॉल सीवल हॉस्पिटल जेल हॉस्पिटल सारियां ही स्टाफ नर्सिस प्राइक ते याते साथे वलो पूरन कम बंद किता होया है अगला स्टेप पे इस तो बार असी अपना जो साथी हाइक मांड सानू करूगी स्टेट वड़ी करूगी ओदे वेच कल नू साथी खरड रैली है बहुत वड़ी वशाल रैली है सारे पंजाब दिया जूटी निया स्टाफ नर्सिस उत्थे सरकार दे खलाब रोश्त रैली कर रही है मैं सिसर रोजी एमर्जंसी डिपार्टमेंट से बात कर दी हूँ हमारी मुख्या मांगे दिखो तीन ही हमारी मुख्या मांगे हैं जिसमें एक तो हमारा पेस्केल इंक्रीज करने के लिए बोला गया है जो के आलड़ी हमें 4600 से मिल रहा था क्लैरिकल मिस्टेक के कारण इनोंने हमें बिलकुल डाउन कर दिया जबके हम B ग्रेड में आते हैं इनोंने हमें C से अब D ग्रेड में ये लेके आना चाहते हैं ऐसा सरकार को नहीं करना चाहिए जो क्लैरिकल मिस्टेक है उसको ठीक करवाएं और हमारा जो भी मकसद है उसको कंप्लीट करें ताके हम अपने जौब पे जा सके सेकिंड हमारे अलाउंस नर्सिस के अलाउंस है वो दिये जाए हमें और हमारा नर्सिंग डैजिगनेशन एक मैट्रो जैसे सीटी में नर्सिंग डैजिगनेशन नर्सिंग ओफिसर दिया जा चुका है तो फिर क्या पंजाब की सरकार को ये समझ नहीं आ रही, क्या नर्सिंग की स्टड़ी डिफरेंट है, सेम नर्सिंग की स्टड़ी है, सेम B.S.E., M.S.E., वो ही पढ़ाई, वो ही सब कुछ नर्सिंग का चल रहा है, वहाँ पे अगर नर्सिंग डैजिगनेशन, नर्सिंग क्यों पड़ी है? हमारा टोटली पूरा पंजाब आज सडकों पे उत्रा हुए है, क्योंकि सब की डिमांड एक ही है, सब का मुद्दा एक ही है, कि हमें हमारा नर्सिंग डैजिगनेशन दिया जाए, हमारा पेस्केल 4600 से किया जाए, हमारे अलाउंस हमें दिये जाए. तो लगबग फरीद कोट की कितरी निश्री से है? तो नेक्स हमारा जो भी प्रोग्राम है, हमने कल सब बढ़ चड़के एक रैली में जाना है, खरण में यो रैली हो रही है, उसमें हमने पार्टी स्पेट करना है. आज हम मजबूर होके एममेले के रैस्डेंट के वहाँ पे बैठे हुए है, हमने सड़क को जाम किया हुए है. कोई अधिकारी आया, आप की सब लेने? किया हुए है, आप की सब लेक रैस्पारी आया है, आप की वहाँ है. अधिकारी आया है, आप की सब लेकारी आया है.